अरे छोटे छोटे से सवाल है, इसको क्या करूंगा मैं। अगला क्वेश्चन देखिए सर, दस हजार क्या है? दस हजार आपको पैसे लगाने होंगे पॉकेट से। देखो मैं एक चीज सच्चाई बताऊं ना सर, ये लीजिए एक और सवाल, फिर मैं आपसे डिस्कस करूंगा थोड़ा। ये पिछले कॉन्सेप्ट का आ गया है, ये पिछले क्वेश्चन का कॉपी हो गया था। कहता है find out the present value, आपको प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करना है और दस हजार रुपए रिसीव आफ्टर एट ईयर, आठ साल के बाद आपको दस हजार रिसीव होगा, तो इसका प्रेजेंट वैल्यू बताइए। रेट कितना है? टेन परसेंट बताइए। यानी आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालना है और आपको फ्यूचर वैल्यू दे रखा है, तो क्या निकालेंगे? पी वी आर की पावर एन, सॉरी are और एन। सर प्रेजेंट वैल्यू नहीं पता, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिए, पहला क्वेश्चन अलग है, दूसरा अलग है और तीसरा अलग है, तीनों डिफरेंट है अलग से। सवाल में क्या कह रहा है, आप प्रेजेंट वैल्यू निकालिए, दस हजार रुपये आपको मिलेगा कब? आठ साल के, मतलब दस हजार क्या है? फ्यूचर वैल्यू है, तो फ्यूचर वैल्यू के जगह पे फ्यूचर वैल्यू पुट कर देते हैं। पीवीएफ आपका कब कब का निकालना है, कितने साल बाद? आठ साल बाद। रेट क्या है? टेन परसेंट, तो टेन परसेंट के हिसाब से आठवें साल का क्या बनेगा? One divided by one point one, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये आ गया जीरो पॉइंट फोर सिक्स सिक्स, ये आ गया छियालीस सौ। पहला पार्ट आंसर डन। बताइए, टेस्ट अभी देंगे ना तीस पे है, पांच मिनट, चिंता मत करो। सेकंड केस कहता है Mister X will make five annual payment. अच्छा, इसका मतलब एनुअल पेमेंट आ गया तो एन्युटी आ गया। Mister X make five annual instalment बीस हजार रुपए हर साल, डिपॉजिट अकाउंट कब?
पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट से compoundly. Find out the future value. आपको फाइंड क्या करना है? फ्यूचर वैल्यू ऑफ सीरीज, मतलब जब आप जमा करते जाओगे जमा करते जाओगे तो आफ्टर फाइव ईयर में कितने मिलेंगे। तो फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालना है? एन्युटी के हिसाब से। तो सर मैं यहां पे ले लूं, आपका फ्यूचर वैल्यू का क्या फॉर्मूला होता है? Annuity multiply by C. Sir यहां पे एन्युटी कितने हैं? अब सी वी एफ निकाल लो कितने परसेंट के हिसाब से, वन पॉइंट वन फाइव, कितने साल? पांच साल, एक साल, दो, sorry one point one five एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल, माइनस वन कितना आ रहा है? Six point seven four. अरे छोड़ दो, ठीक है। अगला थर्ड पार्ट कहता है the cost of new mobile phone. आपका मोबाइल फोन दस हजार का, if interest rate आपका है पांच percent, now much would have to be set aside now provide some five year. यानी आपको दस हजार रुपए का एक मोबाइल फोन खरीदना है। कब खरीदने का प्लानिंग है? पांच साल के, नहीं टाइम कितना है? फाइव ईयर, पांच साल के बाद आपका प्लानिंग चल रहा है सर कि आपको पांच साल बाद, कहता है कि the cost of new mobile phone ten thousand if interest rate five percent, how much would have to be set aside, कितना पैसा जमा करना चालू करोगे फाइव ईयर के बाद। यानी आपको फ्यूचर वैल्यू चाहिए। क्या आप यहां पे हर साल पैसा जमा करने की बात कर रहे हैं? हम नहीं कर रहे। तो इसका मतलब आपको चाहिए क्या? फ्यूचर वैल्यू निकालने के लिए क्या होता है हमारा, हमें क्या इसका वैल्यू गिवन है दस, देखो कहता है the cost of new mobile phone दस हजार रुपए, if interest rate five percent, how much would have to be set aside now some five year. पहले क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया? पांच साल बाद, अरे फोन खरीद के जेब में थोड़ी घूमेगा वो। उसने कहा कि सर मेरा, क्या कह रहे हैं ये, देखिए देखिए कहता है ये सवाल देख लीजिए आप, कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है, एक मिनट बचा है सिर्फ टेस्ट स्टार्ट करने में, क्योंकि हर जगह शेड्यूल लगा हुआ है। कहता है the cost of new mobile phone, नए मोबाइल फोन का कॉस्ट दस हजार, कब? पांच साल बाद। इंटरेस्ट रेट पांच परसेंट, यानी पांच साल बाद कितना है? दस। इंटरेस्ट रेट कितना है? तो कितना पैसा आज वो कर दे, रख ले कि दस साल के पांच साल बाद वो फोन खरीद पाए। तो यानी आप इसका क्या निकालना चाहते हो, यानी प्रेजेंट वैल्यू निकालना चाहते हो, क्योंकि दस तो आपको पता है क्या है, फ्यूचर वैल्यू पीवी। फटाफट बता दीजिए, मैं टेस्ट स्टार्ट कर दूं। मल्टीप्लाई करके ये क्या आया, मल्टीप्लाई करके क्या आया बताइए। अरे नहीं, इसका पांच परसेंट, हाँ one seven eight, that's it, खत्म करते हैं यहाँ पे इसको।